शराब ठेकेदारों से 25 करोड लाइसेंस फीज जमा ना करने के मामले में करनाल डिसी निशानतियादव सत नजर आ रही है उन्होंने कहा जिन शराब ठेकेदारों की लाइसेंस फीज बकाया है उनको नोटिस दिये गए है अगर शराब ठेकेदार समय रहते फीज जमा नहीं क तो उनकी प्रोपर्टी अटैश की जाएगी और उसे क्रे करके राशी वसूल ली जाएगी उन्होंने कहा कि किसी भी कीमत पर सरकार राशी को छोड़ा नहीं जाएगा आप भी सुनिए करनाल के डिसे निशानती आदम ने क्या कुछ कहा इसकी मेरे संग्यान में बात आगी थी और हमने इसकी पूरी जाँच कराई है लगबग साथ आठ लाइसेंस होल्डर्स हैं जिन्होंने अपनी लाइसेंस पी जमानी कराई है इनको जो लास्ट इर जमा करानी की वो मार्च एंड तक होती है और ये लगबग पूरे स्टेट में इसी प्रकार की समझ्या है तो इसको कोटाला कहना तो ठीक नहीं होगा लेकिन मार्च एंड तक हम सबको जमा करा लेंगे इनकेस कोई लाइसेंस होलडर ये फिर भी ना जमा करा है तो उनकी प्रोपर्टी हमारे पास मोट गे इस्ते हैं उनकी प्रोपर्टी को ऑक्षन करके उसकी जो क्रय करके और ये जब राशी वसूली जाएगी बर किसी भी कीमत पे सरकारी राशी को छोड़ा नहीं जाएगे और इस करके वह जमां नहीं करा हैं लेकिन जwohlकि इन्होंने बोली की है इनकी बीड़ की है तो इसके घ्रक बांती है गां पर झाना इसके घाला बेर केरे किम आई अड़ा ब्रटीए वसकी प्रोपर्टी और कि कृक्टन तो उनके इसमें करे नहीं पाई सिरे किर थी सर्वाइन के दुकान ने हैं जा एल वन ने हैं जा दूसरे ऐसी वह भी एंसामने जी बेसिकली जो उनके एल वन एल थर्टी ने सारे जो भी लैसेंस होल्डर से उनकी पेंडल सी यह पता लगा कि हर बार अपना नाम बदल लेते हैं फरम का और डिफाल्टर होते हुए भी वारा उक्षन मेंना शाम मिलनों और आप राद भी कुम का दूमाता आज कराएंगे जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पलेस राजगराना और फानेस बैंक्वेट अल जोती गार्दन वोल्ड-class catering, century air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, राजगराना एंड जोती गार्दन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज